Hi guys, welcome to a brand new session of current affairs. आज की तारीख है 27 मई 2021। हमारे दो चैनल्स हैं Pinnacle ऑफ फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजी ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि विकास बहल को किस उच्च न्यायालय का अतिरिक्त न्यायाधीश नियुक्त किया गया है, तो इसका सही जवाब था पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि देश की पहली महिला फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर कौन बनी है, तो इसका सही जवाब था आश्रिता वी ओलेटी। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। सीबीआई के नए निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो इसका सही जवाब है option number B Subodh Kumar Jaiswal. तो सीआईएसएफ के महानिदेशक सुबोध कुमार जायसवाल को केंद्रीय जांच ब्यूरो सीबीआई का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 के अनुसार सुबोध कुमार जायसवाल की नियुक्ति को मंजूरी दी है। ऋषि कुमार शुक्ला के कार्यकाल पूरा होने के बाद से सीबीआई निदेशक का पद खाली पड़ा है। फरवरी से अतिरिक्त निदेशक प्रवीण सिन्हा सीबीआई के मामलों को अपने अंतरिम प्रमुख के रूप में देख रहे हैं। जायसवाल 1985 बैच के महाराष्ट्र कैडर के आईपीएस अधिकारी हैं और वर्तमान में सीआईएसएफ के प्रमुख के रूप में कार्यरत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा को किस उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय। तो केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के वरिष्ठतम न्यायाधीश न्यायमूर्ति प्रशांत कुमार मिश्रा को 1 जून 2021 से हाईकोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है। मुख्य न्यायाधीश पी आर रामचंद्र मेनन की 31 मई 2021 को होने वाली सेवानिवृत्ति के मद्देनजर 24 मई को इस संबंध में अधिसूचना जारी की गई है। यह तस्वीर में देखिए, जस्टिस मिश्रा ने 4 सितंबर 1987 को अधिवक्ता के रूप में नामांकन किया और जिला न्यायालय, मध्य प्रदेश हाईकोर्ट और छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट में वकालत की। उन्होंने छत्तीसगढ़ राज्य के लिए एक एडिशनल एडवोकेट जनरल और एडवोकेट जनरल के रूप में कार्य किया। बात करें यहाँ पर छत्तीसगढ़ की, तो इसके फेमस डैम्स में आता है Mini Mata Bango dam, Hasdeo river. Thermal power plants में आता है Korba super thermal power plant और Sipat thermal power plant. Tiger reserves में आता है Achanakmar tiger reserve, Udanti Sitanadi tiger reserve और इंद्रावती टाइगर रिजर्व। छत्तीसगढ़ की कैपिटल है रायपुर, गवर्नर है अनुसुईया उइके और चीफ मिनिस्टर है भूपेश बघेल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी 25 मई। तो विश्व थायराइड दिवस 25 मई को मनाया जाता है। इस दिन का मुख्य उद्देश्य थायराइड के महत्व और थायराइड रोगों की रोकथाम और उपचार के बारे में जागरूक करना है।
इस दिन की स्थापना 2008 में यूरोपियन थायराइड एसोसिएशन ETA और अमेरिकन थायराइड एसोसिएशन ATA के नेतृत्व में अभियान के एक भाग के रूप में की गई थी। इस वर्ष की थीम है mother baby iodine, the importance of iodine on the women and her baby. यहाँ पर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस यानी इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रंस डे हर साल 25 मई को विश्व स्तर पर मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस देश के राष्ट्रपति की गिरफ्तारी के बाद अंतरिम उपराष्ट्रपति कर्नल असीमी गोइता ने सत्ता संभाली है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, माली। तो हाल ही में माली के राष्ट्रपति बा नदाव और प्रधानमंत्री मोक्टर ओआने को गिरफ्तार कर लिया गया। माली के अंतरिम उपाध्यक्ष कर्नल असीमी गोइता ने सत्ता पर कब्जा कर लिया है। उन्हें तस्वीर में देखिए। योजना के अनुसार चुनाव अगले साल कराए जाएंगे। दोनों ने अगस्त में एक सैन्य तख्तापलट के बाद सरकार बनाई थी। अगस्त तख्तापलट का नेतृत्व करने वाले गोइता ने कैबिनेट फेरबदल में दोनों नेताओं को उनके सरकारी पदों से हटा दिए जाने के बाद हिरासत में ले लिया। बात करें यहाँ पर रिपब्लिक ऑफ माली की, तो इसकी कैपिटल है बमाको, करेंसी है फ्रैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, मोनाको ग्रां प्री 2021 किसने जीती है? तो इसका सही जवाब है option number A, Max Verstappen. तो मैक्स वर्स्टेपन ने अपने करियर में पहली बार मोनाको ग्रां प्री जीती है। यह इस सीजन की उनकी दूसरी जीत है। लुइस हैमिल्टन ने सातवें स्थान के साथ दौड़ समाप्त की। फेरारी के कार्लोस सैंज ने दूसरे स्थान पर दौड़ पूरी की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस भारतीय टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन क्वालिफायर का पहला मैच जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Sumit Nagal. तो भारत के शीर्ष एकल खिलाड़ी सुमित नागल ने फ्रेंच ओपन क्वालिफायर के शुरुआती मैच में इटली के 191वीं रैंकिंग के रोबर्टो मार्कोरा के खिलाफ शानदार जीत हासिल की। अब उनका सामना चिली के अलेजांद्रो तबिलो से होगा। उन्होंने इस साल ऑस्ट्रेलियन ओपन में भाग लिया। उन्होंने दो चैलेंजर्स इवेंट खेलने के बाद इस टूर्नामेंट में भाग लिया और क्वार्टर फाइनल में जगह बनाई। सुमित नागल ने चारों बड़ी प्रतियोगिताओं में भाग लिया है। उनका सर्वश्रेष्ठ यूएस ओपन 2020 में दूसरा राउंड फिनिश शामिल है। उन्होंने 13 एकल खिताब जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, किस राष्ट्रीय उद्यान में चीता को अफ्रीका से भारत में फिर से लाया जाएगा? तो इसका सही जवाब option number B, Kuno national park, Madhya Pradesh. तो दुनिया के सबसे तेज जानवर चीता को 1952 में भारत में विलुप्त घोषित कर दिया गया था। इस साल नवंबर में मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में उन्हें अफ्रीका से देश में फिर से लाने को मंजूरी दी गई है। देश का आखिरी चित्तीदार चीता 1947 में छत्तीसगढ़ में मर गया था। भारतीय वन्यजीव संस्थान WII ने कुछ साल पहले एक चीता रीइंट्रोडक्शन परियोजना तैयार की थी। बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Gandhi Sagar dam Chambal, Indira Sagar dam Narmada. National parks में आता है Kanha tiger reserve, Panna national park, Pench national park और बांधवगढ़ नेशनल पार्क। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल एडिशनल चार्ज और चीफ मिनिस्टर है Shivraj Singh Chauhan. World heritage sites में आता है बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स और सांची और Khajuraho group of monuments. Next question देखो, India and Asian geopolitics the past present नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका सही जवाब option number B Shivshankar Menon. तो शिवशंकर मेनन ने India and Asian geopolitics the past present नामक एक नई किताब लिखी है। पुस्तक के पहले भाग में उपनिवेशवाद यानी डीकोलोनाइजेशन से लेकर वैश्वीकरण यानी ग्लोबलाइजेशन तक की अवधि को शामिल किया गया है। पुस्तक के दूसरे भाग में समकालीन एशिया यानी कंटेम्प्ररी एशिया को शामिल किया गया है। यह तस्वीर में देखिए, शिवशंकर मेनन एक भारतीय राजनयिक हैं। किताब में उन्होंने एशिया में चीन के मुकाबले भारत की बढ़ती स्थिति का विश्लेषण किया है। उन्होंने पीएम मनमोहन सिंह के तहत भारत के चौथे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में कार्य किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एनजीटी ने हाल ही में किस राज्य के मेकेदातु विवाद का अध्ययन करने के लिए एक पैनल का गठन किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, कर्नाटक। तो सबसे पहले एनजीटी की फुल फॉर्म है नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल। तो कर्नाटक के मेकेदातु में कावेरी नदी पर एक जलाशय के निर्माण में मानदंडों के कथित उल्लंघन यानी वायलेशन पर रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए राष्ट्रीय हरित अधिकरण एनजीटी द्वारा एक समिति का गठन किया गया है। कर्नाटक कावेरी नदी पर एक बांध बनाने का प्रस्ताव कर रहा है, जबकि कावेरी जल प्रबंधन प्राधिकरण यानी कावेरी वाटर मैनेजमेंट अथॉरिटी द्वारा इस प्रस्ताव को तमिलनाडु सरकार के विरोध के कारण दो बार टाल दिया गया था। बात करें यहाँ पर कर्नाटका की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है कृष्णा राजा सागर कावेरी, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा और Almatti dam Krishna. National parks में आता है Nagarhole national park, Anshi national park और बनरघटा नेशनल पार्क। कर्नाटका की कैपिटल है बेंगलुरु, गवर्नर है वाजुभाई वाला, चीफ मिनिस्टर है BS Yediyurappa. UNESCO world heritage sites में आता है हम्पी मॉन्यूमेंट्स और पत्तडकल मॉन्यूमेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 में किस भारतीय मुक्केबाज ने लगातार पांचवा पदक जीता है? तो इसका सही जवाब option number B Shiv Thapa. तो मुक्केबाज शिव थापा 64 किलोग्राम ने क्वार्टर फाइनल में कुवैत की नादेर ओदा को हराकर सेमीफाइनल में जगह बनाई और एशियाई मुक्केबाजी चैंपियनशिप में लगातार पांचवा पदक हासिल किया। उन्होंने तस्वीर में देखिए, थापा ने 2013 में एशियाई चैंपियनशिप में स्वर्ण, 2015 और 2019 में कांस्य और 2017 में रजत पदक जीता था। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो सुबोध कुमार जायसवाल को सीबीआई का नया डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। जस्टिस प्रशांत कुमार मिश्रा छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस बने हैं। वर्ल्ड थायराइड डे 25 मई को मनाया जाता है। माली के vice president colonel Assimi Goita ने पावर को टेक ओवर कर लिया है। मोनाको ग्रैंड प्रिक्स 2021 मैक्स वर्स्टेपन ने जीती है। Indian tennis player Sumit Nagal ने फ्रेंच ओपन क्वालिफायर का पहला मैच जीत लिया है। मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में चीता को रीइंट्रोड्यूस किया जाएगा। India and Asian geopolitics the past present book Shivshankar Menon ने लिखी है। एनजीटी ने कर्नाटका के मेकेदातु विवाद को स्टडी करने के लिए एक पैनल फॉर्म किया है।
और इंडियन बॉक्सर शिव थापा ने एशियन बॉक्सिंग चैंपियनशिप में लगातार पांचवी जीत हासिल की। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय उद्यान में चीता को अफ्रीका से भारत में फिर से लाया जाएगा? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, विश्व थायराइड दिवस कब मनाया जाता है? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। साथ ही साथ घर पर रहिए, सेफ रहिए। Thank you so much.